का घरका बनाऊवा पनेर हो तो खाने का स्वाधी दुगुना हो जाता हैं पानी और पानी को फ्रेंट्स नम थोड़ा सा फैला लेंगे तो इससे क्या होगा फ्रेंट्स जो दूद है वो इसमें चिपकेगा नहीं और यहाँ पर फ्रेंट्स देखे, मैंने 1 लिटर फुल क्रिम मिलक लिया है तो जब ही पनीर बनाये, फुल क्रिम मिलक लें इससे जो आपका पनीर है वो अच्छे क्वांटिटी में बनके त्यार होगा और अभी फ्रेंट्स दिमी आज पर दोध को गरम होने देंगे कि इसमें जो रेशे हैं वो पनीर में ना आए तो ये फ्रेंट्स तक्रिबन एक टेबल स्पून जितना लेमंजुस होगा और अभी देखे फ्रेंट्स दूद में उबलाना शुरू हो गया है और यहाँ पे फ्रेंट्स हमें लगातार इसे चलाते रहना है तो तक्रिबन फ्रेंट्स एक मिनिट हम कंटिनियसली चलाते रहेंगे ताकि दूद में जो मलाई जम गई है वो अच्छे से दूद में मिक्स ऑप निंबू के रसे भी फाड़ सकते हैं आप छाहें तो सीरकीय का यूज भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो दही या चाथ से भी दूद को फाड़ा जा सकता है. लेकिन सबसी जो बेस्ट तरीका है वो опять इससे आपका जो पनीर वह बहुती नैचुरल, सॉफ्ट और बहुती बढ़िया बनता है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप नीबू का ही इस्तिमाल करें, और अगर आप मिठाया बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी नीबू का इस्तिमाल करें, इससे आपका जो पनीर सॉफ्ट बनेगा और मिठाया जो है वो भी बहुती बहतरिन बनेगे, और अभी फ्रेंट्स देखिए, दुबारा से फिर से उबालाना शुरू हो गया है दूद में, और अभी फ्रेंट्स क्या करना है, एक बार हम अच्छे से दूद को मिक्स करेंगे, और गैस को बन कर लेंगे, और इसके अच्छे बाद ये जो निबू कारा से वो हम दीरे-दीरे करके इसमें एड़ कर लेंगे, और बिलकुल हलकी हाथों से फ्रेंट्स हमें इसे मिक्स करते जाना है, दीरे-दीरे हम चलाएंगे, और अभी फ्रेंट्स आप देख सकते हैं, दीरे-दीरे इसमें पनीर बनना पानी है वो बिल्कुल अलग अलग नहीं हो जाता यह देखे फ्रेंच पनिर हमारा बन के तयार हो गया है और अभी इसे कम से कम दो मिनिट हम ठंदा होने देंगे ताकि इसमें जो भाप है वो अच्छे से निकल जाए और अभी फ्रेंट्स क्या करना है हमें इसे चानना है तो इसके लिए फ्रेंट्स आप कोई भी भगोना या कोई भी एक बॉल ले ले बड़ा और इसमें फ्रेंट्स हम रख लेंगे चलनी कोई भी चलनी आप ले सकते हैं जिसमें आप सूप चानते हैं या जो भी आपके पास है और अभी हमें कोई बी कपड़ा यूज करना इस में तो आपके पासकर कॉटन का है कोई पतला सा कपड़ा या मलमल का कपड़ा आप इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन कपड़ को अच्छे से पानी में थोड़ा सा भीगा लें और अभी फ्रेंड्स यह जो फटावा दूद है वो हम इसमें डाल देंगे तो अभी आप देख सकते हैं अभी भी कितना गरम है तो इसमें फरेंड्स हम एक या दो ग्लास जितना धंडा पानी आढ़ करेंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स इससे पानी निकाल लेना है तो इस तरह से आप पोटली जैसा बना लें और तीन से चार बार फ्रेंडस हमें इस तरह से प्रेस करेंगे तो बहुत ज्यादा हमें पानी निकालने के जरूत नहीं है तीन से चार बार अच्छे से दबा के जितना हम पाने निकाल सकते हैं निकाल लेंगे और अभी फ्रेंड्स देखिए मैंने यहाँ पे एक छोटी सी प्लेट ली है और इसमें मैंने यह जो पनीरे वो इस तरह से रख लिया है और अभी मैं क्या करूंगे फ्रेंड्स इसको अच्छे से प्रेस कर लूँगे तो कपड़े को फ्रेंड्स आप इस तरह से फोल्ड कर यह देखिए इस तरह से फ्रेंड्स हम प्रेस कर लेंगे ताकि एक्वली जो पनीर है वो हमारा बनके तयार होगा अच्छे से श्प्रेड हो जाएगा और अभी वर्टनाप ले ले उसी साइज का तो मैंने यह पे चोटी सी पतेली ली है इसको मैंने रख दिया है इसके उपर फ्रेंड्स आपको एक या डेट किलो का वजन आपको रखना है तो आपके पास जो भी है कोई बी डबा भी रख सकते हैं या सिलबटा जो भी आपके पास और इसके बाद देखे फ्रेंड्स एक घंटे के बाद हम अभी पनेर को चेक लिए तो यह देखे फ्रेंड्स कितना बड़ा पनेर हमारा बनके त्यार हो गया है यह देखे और अभी friends हमें क्या करना है पनीर को हम कम से कम आधा गंटा पानी में रखेंगे तो यहां पे भी मैंने normal water लिया है मटके का और इसमें ये पनीर हम रखलेंगे तो इससे क्या होगा friends पनीर जो हो है वो हमारा कफी white बनेगा, soft बनेगा और बहुती moist बनेगा तो यह देखे, फ्रेंज, 30 मिनिट के बाद, अभी फिर से हम पनीर को चेक करेंगे, यह देखे, आप देख सकते हैं, कितना बढ़्या लग रहा है पनीर हमारा, यह देखे, और अभी फ्रेंज, हम इसे मन चाहे शेप में कट करेंगे, तो अभी फ्रेंज, आप इसके मिठाया बनाना चाहते हैं, तो आप रस्गुला बना सकते हैं, इसके रस्मला ही बना सकते हैं, इसके चमचम बना सकते हैं, क्योंकि यह पनीर फ्रेंज, बहुत ही सॉफ्ट है, और इसकी जो हमारी भारती पारंपरिक मिठाया है, वो बहुत अच्छी बनेंगे इससे, यहाँ पे फ में friends ये डेट सो से 200 ग्राम पनीर हमारा बनके तयार हो जाता है ये देखे friends ये देखे कितना अच्छा पनीर बनके तयार हुआ है और कितना white है soft है और कितना gila gila सा भी है ये देखे कितना स्पौंजी है तो इस पनीर से फ्रेंड्स आप सब्यी भी बना सकते हैं डो ब्रेंड्स पनीर हमारा बन बन की तयार है आपको मेरी ररेशीपिश अच्छantage लग हैं तो मेरे चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए शेयर किजिए और इस तरह से एक बारा पनीर बना के जरूर ट्राय करें और अपने अनुभव मुझे जरूर शेयर करें धन्यवाद